Hi, semester one, next class memory का टाइप्स ऑफ मेमोरी, स्मृति के प्रकार। हम लोगों ने डिस्कशन कर चुके हैं हम लोग कि स्मृति के तीन प्रकार होते हैं। Three types of memory, sensory memory, short term memory and long term memory. संवेदी स्मृति, लघुकालीन स्मृति या अल्पकालीन स्मृति और तीसरा दीर्घकालीन स्मृति। ये तीनों से आप लोगों को कुछ ना कुछ पता चल रहा है। संवेदी, सेंसरी, अल्प, लघु, छोटा, दीर्घ, बड़ा। ठीक है, इसको एक्सप्लेन करते हैं। शरीर क्रिया मनोवैज्ञानिक फिजियोलॉजिस्ट ने यह बतलाया है कि जब व्यक्ति कोई विषय सीखता है या कोई अनुभव प्राप्त करता है तो मस्तिष्क में, ब्रेन में कुछ चिन्ह, साइन बनते हैं। इन्हीं चिन्हों पर सीखे गए विषय की स्मृति निर्भर करती है। अतः इसे स्मृति चिन्ह, मेमोरी ट्रेस कहा जाता है। जब तक कोई स्मृति चिन्ह स्मृति में संचित रहता है, संबंधित विषय का हम स्मरण कर पाते हैं। एग्ज़ाम्स में आप लोग देखते होंगे कि आप लोग काफ़ी पढ़ लिख पढ़ती हैं, फिर अचानक वो लिखते लिखते कुछ चीज़ आदमी भूल जाता है। ये ऐसा क्यों होता है, इस पर हम लोग आगे चर्चा करेंगे। लेकिन सीखने के क्रम में जितनी सूचनाएं ज्ञानेंद्रियों से ग्रहण की जाती हैं, ज्ञानेंद्रियां सेंस ऑर्गन, ज्ञानेंद्रियां कितने प्रकार की होती है किसी को पता है? ठीक है, कल के क्लास में हम लोग इस पर चर्चा करेंगे और आप लोग पढ़कर देख कर आइएगा कि ज्ञानेंद्रियां के कितने प्रकार होते हैं। उन सब का रजिस्ट्रेशन, पंजीकरण और स्टोरेज, भंडारण नहीं होता है। इस क्रम में कई फेरबदल होते हैं। परिणाम स्वरूप स्मृति तंत्र उससे प्रभावित होता है।
इस संबंध में एटकिंसन तथा सिफ्रिन ने 1968 में एक मॉडल प्रस्तुत किया, जिसे अवस्था मॉडल, स्टेज मॉडल कहते हैं। अवस्था मतलब स्टेजेस। इस मॉडल के अनुसार ड्यूरेशन के आधार पर स्मृति की तीन अवस्थाओं या प्रकार होते हैं। नंबर वन, संवेदी स्मृति। नंबर टू, अल्पकालीन स्मृति। नंबर थ्री, दीर्घकालीन स्मृति। सबसे पहले प्रकार पे हम लोग संवेदी स्मृति, सेंसरी मेमोरी पर चर्चा करेंगे। संवेदी स्मृति क्षणिक होता है। इसमें केवल किसी दृश्य वस्तु का हल्का सा चित्र या किसी ध्वनि की प्रतिध्वनि मात्र होती है। संवेदी स्मृति की संचयी क्षमता, स्टोरेज की जो कैपेसिटी होती है, वो एक सेकंड से कम होती है। जब कोई स्टिमुलस क्षण भर के लिए हमारी ज्ञानेंद्रियों के समक्ष उपस्थित होकर हट जाता है, तो हट जाने के बाद भी उसका चित्र थोड़े समय के लिए बना रहता है। इसे ही संवेदी स्मृति कहते हैं। संवेदी स्मृति में सूचना का स्मृति संचयन, मेमोरी स्टोरेज एक सेकंड से कम होने के कारण उसे काफ़ी देर तक अपने मस्तिष्क में नहीं रख पाते हैं। इसका एक छोटा सा उदाहरण दे रही हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल, क्लास में जब बच्चे एक दूसरे से मोबाइल नंबर एक्सचेंज करते हैं तो बहुत बच्चे को जब बतला दिया जाता है कि मेरा फ़ोन नंबर ये है, तो वो सुनकर उसे लगता है कि हाँ मुझे याद हो गया है, और वो कहीं पर भी उसको स्टोर करके नहीं रखता है। उसके बाद कुछ देर के बाद वो उस नंबर को भूल जाता है। ये है संवेदी स्मृति, सेंसरी मेमोरी। नंबर टू, अल्पकालीन स्मृति।
शॉर्ट टर्म मेमोरी, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये ऐसी मेमोरी है जो थोड़े समय तक के लिए रहती है, इसीलिए इसे शॉर्ट टर्म मेमोरी, लघुकालीन या अल्पकालीन स्मृति कहते हैं। इसमें संचयी क्षमता, स्टोरेज कैपेसिटी 30 सेकंड से भी कम समय के लिए बनी रहती है। चैपलिन नामक मनोवैज्ञानिक ने कहा है कि अल्पकालीन स्मृति उसे कहते हैं जिसका ड्यूरेशन छोटा तथा जिसकी कैपेसिटी सीमित होती है। जैसे यदि कोई 6-7 अंकों का टेलीफोन संख्या एक बार आपको बताए तो संभवतः याद हो जाता है, ये आपका संवेदी स्मृति। लेकिन थोड़ी सी रिपीट के बाद, कुछ सेकंड के बाद आप उसको फिर भूल जाते हैं। कई घटनाओं या स्मृति की क्षणिक या अल्पकालीन होने के पीछे उसका ड्यूरेशन काल होता है। जब उसका ड्यूरेशन काल यहाँ पर 30 से 40 सेकंड का ही होता है, लेकिन उसी टेलीफोन नंबर को आप एक दो बार स्मरण में डालते हैं और रिपीट करते हैं, दोहराते हैं, तो वो अल्पकालीन बन जाता है। उसके बाद भी वो कुछ क्षण के बाद, क्षण तो नहीं, कुछ समय के बाद, कुछ घंटे के बाद वो खत्म हो जाता है। ऐसी स्मृति में अभ्यास करने की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन अल्पकालीन स्मृति में अभ्यास नहीं होने के कारण व्यक्ति किसी वस्तु, घटना को भूल जाता है। नंबर 3, दीर्घकालीन स्मृति, लॉन्ग टर्म मेमोरी। जब कोई सूचना या सीखा गया विषय अधिक समय तक के लिए धारण किया जाता है या धारणा में बनी रहती है तो उसे दीर्घकालीन स्मृति कहते हैं। मॉर्गन तथा किंग के अनुसार दीर्घकालीन स्मृति में कोई विषय घंटों, दिनों, वर्षों या जीवन भर के लिए संचित रहता है। बचपन में सीखी गई कोई कविता या कहानी वर्षों याद भी रहती है। इसी तरह कुछ घटनाएँ कई दिनों, महीनों या वर्षों तक हमारी स्मृति में बनी रहती है। ये दीर्घकालीन स्मृति का उदाहरण है। जैसे कोई छात्र, कोई स्टूडेंट किसी विषय को याद कर परीक्षा में दीर्घकालीन स्मृति के सहारे ही लिखता है, क्योंकि उसे वह बार-बार रिपीट करता है और उसका ड्यूरेशन काल जिसके कारण लंबा होता है। जब किसी वस्तु की या किसी घटना का बार-बार रिपीटेशंस होता है तो वो मेंटल रिहर्सल होता है और व्यक्ति उसे याद करता है। कहा जाता है एग्ज़ाम्स के समय आप किसी भी चीज़ को बार-बार पढ़िए। जब व्यक्ति उसे बार-बार पढ़ता है तो उसके दिमाग में आंसर्स फिट हो जाता है। इस स्मृति के विषय परस्पर एक दूसरे से संबंधित होते हैं। इसमें स्मृति विस्तार अधिक होता है और इसमें प्रयोज्य विषयों को प्राय मानसिक पुनरावृत्ति या रिहर्सल करता है, जिसके कारण स्मृति चिन्ह मजबूत बनते हैं। इस कारण किसी अन्य विषय का सीखना उसे कमजोर नहीं कर पाता है। दीर्घकालीन स्मृति हमारे व्यवहार तथा समायोजन का उपयोगी आधार है। आप बचपन में बहुत सारी छोटी-छोटी कविताएँ सीखे थे, लेकिन आज भी उस कविताओं को आप आसानी से याद रखी हुई हैं, क्योंकि उस समय इन सब चीज़ों को आप बहुत बार रिहर्सल करती हैं और जिसका रिहर्सल या अभ्यास प्रैक्टिस नहीं होता है उन चीज़ों को लोग भूल जाता है। और हमेशा सुखद और दुखद, प्लेजेंट एंड अनप्लेजेंट घटनाएँ भी व्यक्ति के मस्तिष्क में बिना रिहर्सल किए भी याद रहता है।
ये आप लोगों का स्मृति के प्रकार, टाइप्स ऑफ मेमोरी खत्म हुआ। नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोग को concept of Ebbinghaus and Bartlett theory पढ़ाऊंगी। Thank you.